बहुत सारे लोग इस समय पर घवराय हुए है कि बिटकोईन जिस तरह से उपर उपर और उपर चलता जा रहा है कही उनकी आल्ट कोईन्स की बाइंग न रह जाए बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे है कि बिटकोईन कब 40,000 डॉलर की उपर आएगा और वो अपनी आल्ट कोईन्स की बाइंग करेंगे आपको पता होगा कि आज से पुरे दो दिन पहले बिटकोईन की हाविंग कंप्लीट हो गई है कहा तो यह जा रहा था कि जब हाविंग कंप्लीट होगी बिटकोईन बहुत तेजी से उपर जाएगा बड़ासा कुछ भी नहीं हुआ बिटकोईन बहुत अच्छे से कंसॉलिडेट कर रहा है और खास बात यह है कि बहुत अच्छी एक रेंज बाउंट के अंदर ट्रेड हो रहा है जबसे हमने 72,000 डॉलर की उपर आल्ट कोईन्स में एक्जिट किया है तब से बिटकोईन तीन बार 59,000 डॉलर के माग को टच करकर आया है किसी भी हालत में बिटकोईन ने 59,000 डॉलर को तोड़ा नहीं है यानि कि वो भी बहुत अच्छी सपोर्ट बन गई है और आज की दर में बिटकोईन 66,000 डॉलर की उपर चल रहा है और बहुत अच्छे से एक रेंज बाउंट के अंदर ट्रेड हो रहा है जब दो दिन पहले होविंग कंप्लीट हुई तो उमीद थी कि बिटकोईन बाउस बैक करेगा बट बिटकोईन तो वही पर रहा आल्ट कोईन बहुत अच्छा बाउस बैक करे 10% से लेकर 40% के असपास पिछले दो ही दिनों के अंदर अदर आल्ट कोईन अच्छा खासा पंप होए है आज हम बात करेंगे कि आल्ट कोईन को कब बाउस करना चाहिए क्या अभी के प्राइजिस के उपर बाउस किया जा सकता है या फिर अभी भी थोड़ा सा मारजन मिल जाएगा और वो एक परफेक्ट बाउस जुन होगा दूसरी बात करेंगे कि बिटकोईन का अग्जेक्ट बाटम क्या हो सकता है अब तो हाविंग भी कंप्लीट हो गई है क्या अभी भी उमीद है कि बिटकोईन नीचे आएगा और तीसरी हम बात करेंगे बाइनांस के उपर जो दिक्कते है वो बहुत तेजी से बढ़ रही है और इस समय पर जो बाइनांस के दिक्कते है वो एक, दो या फिर तीन तरफ से नहीं पूरा का पूरा वर्ल्ड इस समय बाइनांस के पीछे पड़ गया है और चौती बात करेंगे ऐसे तीन आल्ट कोईन्स की जिनको मैंने भी मिस कर दिया हाला कि शुरुवाती दोर में मैंने अपने पोर्टफोलियों में रखा था बड़ उसके बाद बात करना बूल गया बड़ ये तीनों की तीनों आल्ट कोईन्स में पोटेंशल बहुत बड़ा है पुराने जैम्स है मार्केड में बहुत ग्राउंड वर्क अपना कंप्लीट कर चुके है कम्यूनिटी धीरे धीरे इतनी सॉलिड हो गई है कि उमीद है कि ये प्रोजेट आज के प्राइजिस से आने वाली बुल रैली में फाइव टू टू टैनेक्स तो एजिली कर लेंगे मेबी ट्वंटी टू टू ट्वंटी फाइव एक्स भी जा सकते हैं मास्चर प्लान को लेकर बात कही थी जहां पर पूरा का पूरा वल्ड क्या सोचता है वेल्स हमेशा उसके ऑपोजिट काम करते हैं इस समय पर उमीद थी कि वेल्स हाविंग के पहले जा फिर हाविंग के इमिजेट बाद मार्केट को पंप कर सकती हैं बढ़ हुआ बिलकुल उल्टा मार्केट बिलकुल भी पंप नहीं हुई उल्टा वहीं पर कंसॉलिडेट कर रही है 64,000 डॉलर से लिकर 66,000 डॉलर की आसपास मेरा मानना है कि मई के महीने में मार्केट यहां पर करेक्शन ले सकती है अब यह करेक्शन अगर आपके दिमाग में है कि बिटकॉन 40,000 डॉलर तक चला जाएगा तो मैं मानता हूँ कि यह तो मुझे कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा अगर कोई बड़ी नेगटिव नीज़ ना आ जाए जैसे कि बाइनास क्रैश हो गया किसी कंट्री ने बड़ी कंट्री ने क्रिप्टो को पूरी तरह से फुली बैन कर दिया तब तक मुझे 40 यह डॉलर नहीं जाता हूँ दिखाई दे रहा मैं मानता हूँ कि बिटकॉन 55,000 डॉलर के आसपास अभी भी आ सकता है और इस चीज़ को मैं बहुत लंबे समय से कह रहा हूँ बट इसी के सासत पॉइंट नंबर टू को भी कवर करना चाहूँगा मैं 55,000 डॉलर का इंतजार तो कर रहा हूँ बड़ अपनी आल्ट कोईंस की बाइंग भी कॉन्टिनूसली करता जा रहा हूँ अगर आपको किसी प्रोजेक्ट में 100 डॉलर लगाने है तो 10-10 डॉलर करके अलग-अलग प्राइस रेंजिस के उपर इंवस्ट करते रहे क्योंकि अग्जेक्ट बॉटम को पकड़ना, प्रेडिक्ट करना और वहाँ पर अगर आ भी जाए, तो बाइंग कर ले लेना बहुत मुश्किल होता है इस वज़ा से जितने भी हमारे डार्लिंग ओल्ट कोईंस है जिनको हमने बहुत लंबी रिसर्च, दो सालों की रिसर्च के बाद कम्प्लीट किया है उसमें बाइंग करते रहें, अगर आपको नहीं पता वह डार्लिंग ओल्ट कोईंस की लिस्ट किया है या फिर जानना चाहते हैं तो यह बिल्कुल फ्री है, आप डिस्क्रिप्शन में जाए, आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, क्लिक करकर जॉइन करें वहाँ पर मैं आपको डार्लिंग ओल्ट कोईंस की लिस्ट दे दूँगा, और यह डार्लिंग ओल्ट कोईंस की लिस्ट हमेशा हमें इंप्रूफ करते रहते हैं, कोईंस को एड करते रहते हैं, उनकी प्राइस रेंजिस को रिएडिट करते रहते हैं, तो मेक शूर अगर आपके बस already है भी है तो भी एक बार फिर से चेक कर ले कि हमने नई additions वहाँ पर क्या किया है तीसरा point जो मैं आपके साथ cover करना चाहूंगा वो करना चाहूंगा बाइनास के साथ आपको पता है कि बाइनास के उपर जो दिक्कते हैं वो continuously बढ़ती चली जा रही है जब बाइनास को पहले तो US में fine लगा लगबख 4 billion US dollars का बाइनास को नाइजिरिया में बैन किया गया चलो अभी हाली की बात करते हैं इंडिया में इसके application को बैन कर दिया गया और अब बाइनास के उपर 2 million US dollars का इंडिया में भी fine लगा है अब news आ रही है कि कैनेडा में बाइनास को सू किया गया है और ये news अभी थंडी भी नहीं हुई थी अभी फिलिपिन्स में SEC ने order किया है Google को और प्लेश चूर को बाइनास की application उनकी country में से हटा देने के लिए ये सारी कि सारी news is कहीं न कहीं बाइनास को बाइनास के business को, reputation को और ultimately crypto को effect करती है बाइनास का crypto में बहुत बड़ा role है और कहीं न कहीं लोग बाइनास के उपर आँख बंद करके trust करते हैं अगर कल को खुदा ना खासता बाइनास को कोई दिक्कत आ गई तो market में जो लोग 40,000 dollars के आसपास का mark अपने दिमाग बे चला रहे है शायद वो टच हो सकता है बाइनास के उपर दिक्कत आती है तो market एक बहुत बड़ा shake off लेगी और market अच्छा खासा dip यहां से ले सकती है बड़ ये सारी चीज़े एक तरफ अगर ऐसा कुछ भी होता है तो मैं मानता हूँ कि 10 दिन से लेकर 15 दिन maximum होंगे और market वापिस से 70,000 dollars से उपर आ चुकी होगी क्योंकि negative news जिस तरह से चल रही है और impact भी कर रही है वहीं पर positive news भी कम नहीं है जिस तरह से US में ETF का अप्रूव होना अभी हाली में Hong Kong में Bitcoin के सासर Ethereum का ETF भी अप्रूव कर दिया उमीद है US में भी Ethereum का ETF जून और जुलाई में अप्रूव हो जाए और बहुत सारी ऐसी countries है जो continuously Bitcoin और Ethereum की ETFs के उपर काम कर रही है और उसे अप्रूव कर सकती है जपान की तरफ से भी ऐसी न्यूज आपको जल्दी सुनने को मिलेगी यानि कि negative न्यूज से जदा बड़ी है positive न्यूज और इन सब चीज़ों से बड़ी न्यूज है Bitcoin की कम होती हुई supply अभी halving हो गई है और Bitcoin का reward size हो गया है 3.125 के आसपास और अगले 4 सालों के बार यह और आधी कम हो जाएगी यानि कि आने वाले 10 सालों में एक Bitcoin का price 1 million US dollars अगर आज की rate में बात करें तो लगभग 9 करोड रुपे का एक Bitcoin हो जाएगा और यह चीज़ मैं नहीं ऐसा पूरा world कह रहा है और आपके सामने होगा इस से ये चीज़ क्लियर होती है कि अगर आप alt coins में माइंग बनाना चाहते हैं तो अभी के prices भी बुरे नहीं है अगर आपका vision long term है अभी के prices भी बुरे नहीं है अगर आप अगले 2 सालों के लिए alt coins को add hold कर सकते हैं अभी के prices भी बुरे नहीं है अगर आप अच्छे अच्छे alt coins, darling alt coins को अपने portfolio में add करते हैं मैं financial advisor नहीं हूँ बड़ ये सारे के सारे वो projects है जो 2 साल की research करने के बाद market एक छोटी छोटी बारिकी को note करने के बाद बनाई गी है, market में घबराने का समय नहीं है, उल्टा bounce back करने का समय है alt coins को buy करते रहे, perfect bottom का इंतजार ना करें अब चलते हैं वो 3 alt coins जिनको हमने ignore किया बड़ उनको ignore नहीं, उनको portfolio में add करना चाहिए हाला कि मैंने अपने portfolio में उनकी buying अल्रड़ी कर रखी है बड़ अब मैं उनकी buying और ज़्यादा बढ़ा हुआ एक project तो ऐसा है जो भी हाली में launch हुआ है कोई भी विक्ति उसको लेकर बात ही नहीं कर रहा और उस project का नाम है Omany Omany बाइनास launch product का project है 22, 23, 24 dollars के अंदर पिछले 2-3 दिनों के अंदर ट्रेड हो रहा है खास बात यह है कि इसकी जो project की जो supply है वो केवल 100 million tokens ही है बहुत कम supply है as comparison to other crypto market जहाँ पर जो solid project से रहते हैं उनकी supply 1 billion से तो उपर ही रहती है और इसकी supply है केवल 100 million tokens मैं मानता हूँ कि यह project अच्छा boom करेगा अब इस project को चार चान लगाते हैं इसकी market cap इसकी market cap इस समय पर काफी कम है अगर मैं बताओ तो इसकी market cap है इस समय पर 252 million US dollars बहुत कम market cap है मेरा मानना है कि अगर यह project 2 से लेकर 3 billion US dollars की market cap के असपास जाता है तो इसका price predict कर पाना और वापिस उसको वहाँ पर buy कर पाना next to impossible हो जाएगा क्योंकि 400 dollars से लेकर 700 dollars के बीच में कुछ articles के मताबिक का price आखा जा रहा है आने वाली bull rally में Omni project एक super solid project है roll up transactions को एक ही platform के उपर combine करता है जितने भी roll up platforms है उनको अपने एक platform के उपर combine करता है और जितनी भी change है उनको भी combine करता है roll up finance launch pad का project है तो इसकी जो popularity है आप कह सकते हैं कि इसका जो team है वो काफी next level के उपर boost होता है तो ये project हमारी list में होना चाहिए आगला project जो काफी लोगों ने miss किया बढ़ हमने O.P. Arbitrum के साथ इसको भी add किया था वो था aptos जितने लोग भी हमारे साथ है दो डॉलर के अंदर हमने दबाकर भाई किया है 18 डॉलर के उपर exit किया था वापिस से 3.2 3.2 डॉलर के असपास हमने भाई की थी और आज 10 डॉलर के असपास चल रहा है aptos basically एक layer 1 project है खुद की chain है और इसकी chain के उपर आप daps, nfts, entertainment projects आप कह सकते हैं कि gaming, people, defy, social scalability को लेकर ये chain अब तक की super solid chain है जितनी भी layer 1 chains है उन में से अगर सबसे बहतरी chain ही समय पर काम कर रही है वो aptos है अगर aptos की market cap की बात कर तो 4.2 billion US dollars का है but I do believe कि इसका price आने वाली bull rally में 1.500 dollars से उपर जा सकता है कुछ लोग और including me मैं इसको Solana के बराबर का project मानता हूँ और अगर मुझे Solana और Aptos में से किसी को choose करना पड़े तो मेरी पहली choice Aptos होगी Aptos की जो chain की scalability है as comparison to other chains वो बहुत जादा है Aptos को ignore मत करेगा long term portfolio के लिए भी 2 सालों के portfolio के लिए भी और short term के लिए भी Aptos एक बहतरीन project यहां पर साबित होने वाला है and the third and the most आप कह सकते हैं कि controversial project Ethereum Classic अभी कहा price 27 dollars चल रहा है हमने 12, 13, 14 dollars के आसपस accumulate किया 35 से लेकर 38 dollars के आसपस हम इसे exit करकर आए और मैं इसको वापीस से अपने portfolio में add कर चुका हूँ Ethereum Classic जबसे Ethereum proof of work से proof of stake के उपर shift हुआ है जितने भी all over world miners है अब वो किसको mine कर रहे है वो Ethereum Classic को mine कर रहे है no doubt जो Ethereum Classic की team है वो उतनी active नहीं है जितनी active होने होना चाहिए या फिर other projects की team है even though Twitter की उपर भी अगर मैं community की बात करूँ तो बहुत चोटी community आ रहा हूँ कितरे 15-16,000 followers ही हैंगे बढ़ पिछली बार की bull market में BR market में आ गया था 4 डॉलर और bull market में गया था ये 190 डॉलर के आसपास मैं मानता हूँ कि Ethereum Classic एक super solid project है community छोटी है volume कम है बड़ कभी किसी exchange या deal list नहीं किया even though कभी भी कोई exchange नहीं भी आती है उसकी पहली पसंद Ethereum Classic को list करना होता है Ethereum Classic में हमेशा से buying बहुत अच्छी रही है Ethereum Classic बहुत सारे लोग hold कर रहे है बड़ community जदा बड़ी ना होने के कारण लोगों को इतना पता नहीं है Ethereum Classic का target मैं इस बाद 300 से लेकर 400 डॉलर्स लगा रहा हूं क्यों लगा रहा हूं इसके बहुत सारे कारण है जिसके लिए मुझे dedicated वीडियो बनानी बड़ेगी बड़ एथेरियम Classic को sincerely study करकर अगरे portfolio में रखेंगे तो Ethereum Classic की chain आपको समझ आना स्टार्ट होगी यानि कि तीन प्रजेक्ट पहला ओमनी इसकी supply कम है निया प्रजेक्ट है बाइनास launchpad का प्रजेक्ट है और सासी साज इसका market का बहुत चोटा है अच्छा परफॉर्म करेगा दूसरा Aptos, chain बहुत बढ़ी है हर एक तरह का project इसके उपर deploy हो सकता है हर दूसरा से तीसरा project Aptos के उपर deploy हो रहा है Aptos की जो popularity बहुत देजी से grow कर रही है एवन तो Twitter के उपर community बहुत solid है Aptos और तीसरा Ethereum Classic Proof of Work से Proof of Stake के उपर जब से Ethereum shift होगा है Proof of Work के project के list में Ethereum Classic का number सबसे पहले आता है Ethereum Classic की chain अच्छी chain है As compared to other projects Ethereum Classic को बहुत ignore किया जा रहा है बढ़ ये आने वाली bull rally का gem साबित होगा ये तीन projects और उसी के साथ साथ वो सारी की सारी तमाम news आज हमने आपके साथ कवर किये आपको ये वीडियो कैसा लगा make sure वीडियो को like करेगा channel को subscribe करेगा कोई भी doubt है comment करेगा मैंने आपके लिए 3 meme coins ढूंडे है जो meme coins को लेकर कोई भी बात नहीं कर रहा ये 3 meme coins आने वाली bull rally में अच्छा perform कर सकते है gems नहीं है darling alt coins में नहीं है अगर जानना चाहते है comment box में लिए 3 meme tokens मैं आपके लिए 3 meme tokens के एक वीडियो बनाऊँगा dedicated और बताऊँगा कि वो किस तरह से आने वाली bull rally में अच्छा perform कर सकते है इस वीडियो को अपने हर उस crypto दोस तक share करेगा जो crypto में काम करता है crypto का investor है, holder है, trader है crypto की हर एक जानकारी रखता है अच्छे projects को ढूंड रहा है बड़ पता नहीं है कि bitcoin का bottom क्या होगा bitcoin कहां तक जा सकता है बड़ ये वीडियो उसको guide करेगी बहुत अच्छे तरीके से, मिल तो ग्रिड में तब तक छोटे भाई को दीजेगा, इसासाथ बपाई